उद्धापरदेश की मुरादाबाद में लेडी टॉन के नाम से मशूर शादे हिश्ट्री सीटर महिला अपरादी हसीना को पुलिस ने किया ग्रफतार आउपी महिलाबट दो दर्दन से ज़्यादा अपरादे मुकद में दर्ज महिला श्ट्री सीटर के पास से काफी मादरा में चरफ सहीत नशीली दवाय बरामद हुई हैं मुरादाबाद पुलिस त्वारा ग्रफतार की कई शाते हिस्ट्री सीटर महिला अपरादी हसीना मुरादाबाद में नशीले पदारतों की विक्री करने वाले गैंकी सरगना बताई जा रही है इस लेडी डॉन पर पुलिस अब तक गंबीर आरोपों में 25 मामले दर्ज कर चुकी है लेकिन हर बाद यह लेडी डॉन जेल जाकर जमानत कराकर बहर आ जाती थी और फिर से अपने नशे के काले कारोवार को सुरू कर देती थी पुलिस को काफी दिन से इस लेडी डॉन की तलास थी लेकिन है ठीकाने बदल बदल कर पुलिस को छका रही थी लेकिन जैसे ही पुलिस को लेडी डॉन की अपने घर में ही होने की सूचना मिली थाना मजोला पुलिस ने S.O.G. बावसदी विवाकी टीम के साथ मजोला थाना छेतर के जैनतीपुर में लेडी डॉन के घर पर सुब़े छे बजे चापा मारा जहां से आरोपी महिला को गरफतार कर लिया गया लेडी डॉन के पास से नसीले इंजेक्सनों के साथ भारी मातरा में चरस वरामत की गई है मुरादाबाद पुलिस ने हसीना को गरफतार कर जेल भेज़ दिया है आपको बता दें कि शादिर लेडी डॉन हसीना का पती बिट्टू पहले मुरादाबाद का सट्टा किंग था लेकिन गैंग बार में बिट्टू की मौत हो गई थी उसके बाद से हसीना ने सट्टे की कमान समाली लेकिन सट्टे के कारोबार में ज्यादा पैसा ना कमाने के बज़े से हसीना ने नशीले पदार्तों की विक्री शुरू की और देखते ही देखते वह 8 साल में लेडी डॉन के नाम से मशूर हो गई मजहूला पुलिस ने मुरादाबाद के ड्रग इंस्पेक्टर के साथ उनकी संयुक्त टीम ने एक महिला को गिरिफतार किया गया है जो मुरादाबाद सहर में नसे के और सट्टे के कारोबार में लिपता है जिसके जिस पर थाना मजहूला पर लगवग दो दर्जन से अधिक 25 मुकत में इसके विरुद दर्ज की गए हैं पहले से ही लगातार इस तरह के नसे के कारोबार और जुवर शुट्टा इस तरह के कारोव में लिपत रहती है मजहूला थाना छेत्र की येचस भी है इसको गरपतार करके इसके पासे भारी मातरा में इंजक्संस, कैक्सूस और चरस बरामत किया गया है इसको गरपतार कर लिया गया है नियमा नसर विजिक करवाई कराई जा रही है मुरादाबाद से शारुख हुसाइन की रपूर